Hello friend, welcome back to e learning with Heena ma'am channel. आज का जो सेशन है काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन है। अगर बात की जाए क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ बात करते हैं हम हर रोज़ आपको बूस्ट देने की, यानी हर रोज़ आपको आपके ही क्षेत्र में लड़ने के लिए प्रेरित करते हैं। क्योंकि हमें क्या करना है, हमें अदर क्षेत्र में नहीं लड़ना, क्योंकि हमें सफलता जिस क्षेत्र में चाहिए हमें उसी क्षेत्र में लड़ना चाहिए। चाहे हमारा क्षेत्र कोई ही भी हो, मगर हमें जिस क्षेत्र में सफलता चाहिए उस क्षेत्र में लड़ना चाहिए, यानी उस क्षेत्र के सिलेबस से लड़ना चाहिए। यहाँ किसी भी हथियार या किसी भी बार युद्ध से आपका काम मतलब काम नहीं चलेगा, आपका काम चलेगा आपके सिलेबस से। तो देर हमने यहाँ पे टेन क्वेश्चनों की जो श्रृंखला थी वो लगातार आपके बीच बनी हुई है। उसके बाद अब जो प्लानिंग है वो नेक्स्ट जो प्लानिंग है वो हमारी तैयार हो रही है, यानी आपके बीच आने के लिए। तो यहाँ पे आपको करना क्या है कि यहाँ केवल और केवल आपको अपने क्षेत्र से जुड़ा रहना है, क्योंकि आप अपने क्षेत्र से जुड़े रहे तो सफलता निश्चित है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन उसी मोटिवेटिंग कोर्स के साथ जो आपको ऊर्जावान रखेगा तथा औरों से बेटर तथा अलग करने के लिए प्रेरित करता रहेगा। क्योंकि हारा वही है जो लड़ा नहीं, आप हार नहीं सकते क्योंकि आपने हार मानी नहीं है। हौसलों ने मंजिल से कहा तेरे बस की बात नहीं, हौसलों ने मंजिल से कहा तेरे बस की बात नहीं, मंजिल ने हौसलों की आँखों में आँखें डाल के कहा चल झूठी तेरी इतनी औकात नहीं। तो इस बार की आपकी वैकेंसी की जो सीट है ना वो जानी नहीं चाहिए, क्योंकि हमारा टारगेट ही हंड्रेड प्लस का है। जब हमारा टारगेट हंड्रेड प्लस का होगा तो वैकेंसी की सीट जानी नहीं है, ये निश्चित मान के चलिए, ठीक है। तो इसलिए आपको करना क्या है, केवल और केवल अपनी तैयारी को बेटर करना है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। अगर आपकी कोई क्वेरी हो, कोई भी आपका मतलब ऐसा लग रहा हो आपको कि हाँ मैम से हमें ये बात बोलनी है या ये कहना है या इस तरह से कुछ भी डिस्कशन हो, तो आप हमारे टेलीग्राम तथा व्हाट्सअप नंबर पर शेयर कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उनकी जो लिंक है ना वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहती है, कुछ वीडियो में हम नहीं डाल पाते हैं, तो आप हमें मैसेज करेंगे तो हम आपको वो लिंक जनरेट कर देंगे। यहाँ पे स्पेशली गर्ल्स के लिए होम साइंस का ग्रुप बना दिया गया है सेल्फ स्टडी का, जहाँ वो आ, क्या कर सकते हैं कि अपने पर्सनली मतलब क्वेश्चनों को शेयर करके और वहाँ से डिस्कशन करके उनका आंसर ले सकते हैं, यानी आपस में ही ग्रुप स्टडी। आपने देखा होगा एक मतलब एक शक्तिशाली साधन कहें या कहें एक शक्तिशाली टूल्स है जिसके माध्यम से बच्चा और अधिक सीख सकता है, क्योंकि हो सकता है आपके ग्रुप में आपसे भी नील हो, आपसे भी सुपर हो, तो आप इस माध्यम से ज़्यादा सीख सकते हैं। और देन उसको बनाने का एक और पर्पस था, कि जैसे सिलेबस आपका GIC का सेंटर गया था होम साइंस का, उस तरह से अगर कहीं भी बाहर किसी ज़िले में भेजा जाता है, ठीक है, तो आप क्या करें, एक साथ एक ग्रुप में ज्वाइन होकर आप आराम से टेस्ट देने जा सकते हैं, ठीक है। अपना ही आ, कोई भी वाहन करके इकट्ठे होकर, जैसे आठ से दस गर्ल्स इकट्ठी हो गई जिनका सेंटर एक ही जगह है, तो वो वहाँ आराम से जा सकते हैं। उन्हें किसी भी घर से किसी को लेने की या बाहर मतलब ये देखने की आवश्यकता नहीं है कि मेरे साथ जाएगा कौन, क्योंकि आज क्या है आज आप इक्कीसवीं सदी के हैं तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्या करना है, अपने आप को सक्षम बनाना है। यही हथियार आपके लिए आगे के लिए भी कारगर होगा, आने वाली पीढ़ी के लिए तो बहुत ही कारगर होगा, क्योंकि हम सक्षम होंगे तो आने वाली पीढ़ी अपने आप सक्षम हो जाएगी। ठीक है, अक्षम से सक्षम की तरफ जाना है, यानी आपको क्या करना है, आपको जहाँ फर्श से क्या है अर्श की ऊंचाई छूनी है तो आपको खुद में ही बुलंद होना पड़ेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। माना रुकावटें बहुत हैं, माना रुकावटें बहुत हैं, पर हौसले भी मेरे कम नहीं जो इन्हें तोड़ ना सकें। चलिए पहला क्वेश्चन कह रहा है हिमाचल प्रदेश की पारंपरिक कढ़ाई है। तो यहाँ पे अगर हिमाचल प्रदेश की बात की जाए, उसकी पारंपरिक कढ़ाई पूछी जाए तो यहाँ पे जो रहेगी, आपको बता दें कि आज की सीरीज़ में दो क्वेश्चन ऐसे हैं जो डाउटफुल हैं, तो हम जल्दी ही इन पर सर्च करके आपको क्या करेंगे, इससे और ज़्यादा मतलब टेलीग्राम और व्हाट्सअप दोनों पर क्लियरिटी डाल देंगे। तो यहाँ पे अभी क्योंकि मैंने कुछ सर्च किया बट जो आ, मतलब रिस्पॉन्स निकला वो संतुष्ट नहीं कर पाया मुझे, तो मैंने फिर उसके साथ जाना नहीं समझा। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं हिमाचल प्रदेश की पारंपरिक कढ़ाई है। चलिए यहाँ पे बात कर लेते हैं कि क्या है पारंपरिक कढ़ाई। तो पहला कह रहा कशीदा है, दूसरा कह रहा कथा है, तीसरा कह रहा चंबा कढ़ाई है, जैसे चंबा रूमाल कहते हैं। ठीक है, इसको इस तरह से समझेंगे, ये पेपर में फंसाने के लिए इस तरह शॉर्ट दे दिया जाता है, बट चंबा रूमाल के नाम से इसे जानते हैं। फुलकारी है जो पंजाब की है, ठीक है, यहाँ पे याद रखेंगे एक फुलकारी क्या होती है, एक शॉल टाइप का होता है जिसमें फूल पत्ती से बने होते हैं, इसको बनाने में काफी दिन लगते हैं। तो यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा चंबा कढ़ाई। इसको धागों के माध्यम से किया जाता है। ये भगवान श्री कृष्ण के प्रतीकों के चिन्हों से बनाई जाती है, यानी पहाड़, फूल, पत्ती जो कृष्ण को इंडिकेटर करते हैं, श्री कृष्ण को। ठीक है, तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि चंबा कढ़ाई, ठीक है, चंबा कढ़ाई को चंबा रूमाल बोलते हैं। ये शादियों के, जैसे शादी होती है तो आप गिफ्ट देते हैं, उस तौर पर यह दिया जाता है, जिसे चंबा रूमाल बोलते हैं, जो चौकोर टुकड़ों पर बनाया गया होता है। जैसे श्री कृष्ण का इस तरह है, क्या कर दूं मैं, मोर, मोर की क्या कर दूं, डिजाइन कर दूं इस पर, जो धागों के कढ़ाई के माध्यम से हो, बट भगवान श्री कृष्ण को ही इसमें इंडिकेट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कसूती पारंपरिक कढ़ाई है बंगाल की, बिहार की, कर्नाटक की, कश्मीर की। तो यहाँ पे बात करते हैं कसूती की, तो कसूती का से कसूती का से कर्नाटक। तो मैंने बहुत बार कहा है का से कसूती और का से कर्नाटक। तो ये किसकी कढ़ाई है, तो ये का से कर्नाटक की कढ़ाई है। ठीक है, तो यहाँ पे बात करते हैं कहाँ से कर्नाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, कसूती कढ़ाई की जाती है दो सूती वस्त्रों पर, ऊनी वस्त्रों पर, मलमल के वस्त्रों पर, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो कहाँ से कसूती कहाँ की थी, कर्नाटक की थी। अब ये की किस पे जाती है, तो याद रखेंगे मलमल के वस्त्रों पर की जाती है। मलमल के वस्त्र की क्या विशेषता है, अगर इसे हाथ में लेंगे तो आपको मुलायम सा प्रतीत होता है, यानी बहुत सॉफ्ट सा होता है, इसलिए इसको मलमल कहते हैं। पर्दे का उपयोग किया जाता है गृह की एकांतता बनाए रखने में, गृह की सुंदरता में वृद्धि करने में, मौसम में सुरक्षा प्रदान करने में, उपयोग सभी में। तो आपने देखा है मोस्टली पर्दों का उपयोग उपयोग सभी में किया जाता है।
जहाँ से हवा अधिक आती है हम तुरंत पर्दे खींच देते हैं। जहाँ हमें लगता है कि हमारा उधर का एरिया है जो हम लोगों को दिखाना नहीं चाहते और इधर को जो एरिया उसकी और सुंदरता बढ़ाना चाहते हैं तो हम पर्दे टांग देते हैं तो सुंदरता में वृद्धि के लिए। और एकांत बनाए रखने के लिए कभी कभी हम प्राइवेसी के लिए भी पर्दे टांग देते हैं, जैसे लोग हमें ना देखें, हम लोग मतलब किसी व्यक्ति या पर्सन को ना देखें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सबसे अच्छी एवं उत्कृष्ट श्रेणी की दरी होती है, तो यहाँ पे अगर बात की जाए सबसे उत्कृष्ट और अच्छी श्रेणी पूछी जा रही है, यानी सर्वश्रेष्ठ यहाँ पे विकल्प पूछा जा रहा है, कौन सा रहेगा? तो पहला ऑप्शन है लिलन की, सूत की, जूट की, ऊन की। तो यहाँ पे क्या है, उत्कृष्ट श्रेणी। उत्कृष्ट श्रेणी आपको कहाँ से मिलती है? तो उनसे मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सबसे अच्छे एवं उत्कृष्ट श्रेणी के पर्दे होते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा समझने वाली बात है, थोड़ा सा ये डिफिकल्ट भी है क्वेश्चन, क्योंकि इसका सर्चिंग में भी आपको कुछ ज़्यादा नहीं ऐसा मिलेगा कि जिससे आप कह सकें कि नहीं नहीं, क्योंकि अपने आप में सारे ऑप्शन अपने आप में इसमें क्या है फंसाने वाले हैं। सबसे अच्छे एवं उत्कृष्ट श्रेणी के पर्दे होते हैं, सबसे अच्छे भी पूछें उत्कृष्ट श्रेणी भी पूछें। तो यहाँ पर सूत, सूत के, लिलन के, रेयॉन के और ग्लास फाइबर के। ग्लास फाइबर आज, आजकल बहुत ट्रेंड में है, ठीक है। ग्लास फाइबर में होता क्या है कि जिस तरह आपका सोना चांदी होता है उसी तरह ही ग्लास फाइबर होता होता है, ये ठोस है, बट इसके रेशे जो बनाए जाते हैं उनमें क्या करा जाता है, मिक्सचर दे दिया जाता है इनका। आपने देखा होगा कोई कोई धागा साथ में चमकीला होता है, ठीक है। तो चमक कैसे आती है, जब इन धागों का इसमें मिश्रण के साथ इस धागे का भी समावेश कर दिया जाता है। तो यहाँ पे उपयुक्त आंसर क्या है, ग्लास फाइबर है। नेक्स्ट चलते हैं, अपहोल्स्ट्री का उपयोग किया जाता है। अपहोल्स्ट्री क्या है, बहुत बार परीक्षाओं में पूछा गया है। तो यहाँ पे अपहोल्स्ट्री क्या है, ढकने के लिए बेसिकली यूज होती है। अगर जो हम फर्नीचर को ढकते हैं उसको अप अपहोल्स्ट्री कहते हैं। तो यहाँ पे ये फर्नीचर को ढकने के लिए अपहोल्स्ट्री का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चादरों के कपड़ों में। नेक्स्ट ऑप्शन देखिए, सुकड़न रोधी क्षमता होनी चाहिए, सघन होना चाहिए, रगड़ एवं घिसा घिसावट सहने का गुण भी होना चाहिए। तो अगर कोई चादर है और उसमें इस तरह के गुण नहीं हुए तो वो क्या हो जाएगी आपकी चादर, यहाँ पे मोस्टली गुण यही होने चाहिए। अगर उसमें सघन नहीं होगी तो जल्दी फट जाएगी, सुकड़न रोधी नहीं होगी तो आप उठाएँगे तभी वो बेकार सी हो जाती है बेड पर पड़ी पड़ी। और रगड़ एवं घिसावट का भी गुण होना चाहिए, यानी सब कुछ वो सहन कर सके। तो उपयोग सभी यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, वस्त्र उपयोगिता का तात्पर्य है वस्त्र के सौंदर्यात्मक पक्ष से, वस्त्र की कार्य क्षमता से, जिस प्रयोग के लिए खरीदा जा रहा है उसकी पूर्ति को वो, ठीक है। यहाँ पे उपयोगिता पूछा जा रहा है, ना कि उसके उपयोग पूछे जा रहे। उपयोगिता का तात्पर्य है तो उपयोगिता का तात्पर्य तो यही है जिस चीज के लिए आप उसे खरीदना चाह रहे हो वो उसकी पूर्ति कर सके, ठीक है।
जैसे सपोज़ मैंने चादर खरीदी बेड के लिए, अगर चादर मैंने बेड के लिए खरीदी तो वो बेड के लिए उपयुक्त हो, ऐसा ना हो सकता है ना कि वो चादर पर्स के लिए उपयुक्त होगी, वो सोफे के लिए भी उपयुक्त होगी या वो सिंगल बेड के लिए उपयुक्त होगी, ऐसा हो ही नहीं सकता। मगर जिस उपयोग के लिए हमने खरीदी है उसके लिए वो पूर्ति करती हो, यह ज़रूरी है कि ऐसा ना हो वो चादर छोटी हो, जैसे खरीदी बड़े बेड मतलब बड़े बेड के लिए है बट उपयोगी हो वो सिंगल बेड के लिए, तो ये गलत हो जाएगा, यानी उसकी उपयोगिता कम हो जाएगी। हमने जिस प्रयोजन के लिए वो खरीदी है उसी प्रयोजन के लिए, ठीक है, उपयुक्त होनी चाहिए। तो यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा वो सी रहेगा। आपको बता दें कि इसी तरह के आपको एग्जाम में क्वेश्चन मिलेंगे जहाँ पे सारे के सारे ऑप्शन आपको फंसाने वाले होंगे, बट आपको क्या करना है, क्वेश्चन की लैंग्वेज को दो एक नहीं, एक बार अगर समझ में नहीं आती, ऑप्शन सारे फंसाने वाले लग रहे हैं, तो आपको दोबारा कुछ क्वेश्चन को पढ़ना है। जब आप दोबारा पढ़ोगे, दोबारा में वो आधा क्लियर हो जाएंगे उसके ऑप्शन, अगर फिर भी रह जाता है डाउटफुल तो आप तीसरी बार पढ़िए, क्योंकि क्वेश्चन पेपर में आपके नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो सारे के सारे अटेम्प्ट करके आने, प्लस आपको टाइम भी पर्याप्त मिलता है अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हैं तो। देन उनकी प्रैक्टिस नहीं होती है, उन्हीं का रिवीजन क्या है, जिनकी प्रैक्टिस नहीं होती उन्हीं के लिए लैक ऑफ टाइम रह जाता है पेपर में, यानी आप जब पेपर देते हैं तो आपके लिए समय का अभाव उन्हीं बच्चों को नजर आता है जब प्रैक्टिस नहीं करते। कैसे नहीं करते, मैंने बताया था कि टेन के टेन प्रैक्टिस सेट मैंने डाले थे, वो हमारी सीट डाली थी टेलीग्राम पर और व्हाट्सएप पर, और ये भी कहा था कि टेन के टेन प्रतिशत आप क्या करें, प्रिंट भी ना निकालें, केवल एक दस रुपये खर्च करें, यानी वो हमारी सीट की दस कापियाँ निकालें और दस प्रतिशत हैं, दस प्रतिशत आपको क्या करना है, आ, ये बताया था कि घड़ी लगाकर, जैसे दो घंटे का पेपर होता है तो ऐसे ही घड़ी लगाकर जब आपको दिन टाइम मिले, रात को में, दिन में, दोपहर में, अपने टाइम है केवल एक घंटे का, ठीक है, आप हाउस वाइफ हैं, जॉब वाले हैं, तो एक घंटे का टाइम है तो हम एक घंटे का टाइम लेके उसे सॉल्व करेंगे। देन अगले टाइम फिर हम एक घंटे का टाइम ले लेंगे, तो एक प्रैक्टिस सेट में हमने कितना टाइम दिया, दो घंटे का। तो इस तरह से हमें अपना रिवीजन करना है, इस तरह से हमें अपनी प्रैक्टिस करनी है, जिससे होगा क्या कि एक तो यूथ कंपटीशन टाइम जो सीरीज है वो कंप्लीट हो जाएगी, दूसरा क्या है कि एग्जाम के लिए आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। टेन प्रतिशत बहुत होते हैं अगर आप उन्हें एग्जाम टाइम के अकॉर्डिंग लगाते हैं प्रैक्टिस के लिए। तो आज की श्रृंखला में बस इतना ही, नेक्स्ट सेशन में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद। अपना टारगेट बस और बस एक ही रखिए, क्योंकि एक ही आपसे हमें उम्मीद है, वो है हंड्रेड प्लस। क्योंकि जब जब आप हंड्रेड प्लस के टारगेट को लेकर चलेंगे तो आप हंड्रेड प्लस के दायरे में होंगे, यानी नाइन्टी सेवन, नाइन्टी एट, और कुछ बच्चों के हो सकता है वन टू फाइव हो जाए, यानी हंड्रेड प्लस हो जाए। तो इस तरह से हम क्या होंगे, नब्बे से एक सौ दस के बीच में ही हमें ना रहकर पचानवे से, याद रखिएगा पचानवे से एक सौ दस के बीच का टारगेट लेके चलिए। पचानवे से आपके कम नहीं आने चाहिए, क्योंकि पिछली बार चौरानवे गई थी मेरिट, तो जो एक एक नंबर से रह गए थे वो वाली गलती ना हो, इसलिए पचानवे से और उधर एक सौ दस तक का कोशिश करिए, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग है नहीं है तो हमें पूरी कोशिश करनी है, क्योंकि कट ऑफ हर बार बढ़ती जा रही है। तो जब चौरानवे गई थी तो इस बार छियानवे भी जा सकती है सपोज, तो हमारा जो टारगेट रहना चाहिए वो हंड्रेड प्लस ही रहना चाहिए। तो आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट सेशन में फिर मिलेंगे। वंदे मातरम, जय हिंद।